Hello guys, welcome to all of you. जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम IC Engine का एक सीरीज चला रहे हैं जिसमें हमने दो Lecture डिस्कस कर लिया था। पहला Lecture जो था वो Origin of Engine के ऊपर था और दूसरा Lecture जो था वो बेसिक Classification of Engine के ऊपर था। ठीक है, आज हम थर्ड Lecture के साथ में यहाँ पे आए हुए हैं जिसका टॉपिक है that is component of engine. हम इस पर्टिकुलर Lecture में ये समझने वाले हैं कि जो IC Engine है या you can say कोई भी इंजन है तो वो किन किन पार्ट से मिलकर के बना हुआ है। और जब हम गाड़ी को चलाना चाहते हैं तो हमारे पास में शुरुआत में पेट्रोल होता है, वो केमिकल एनर्जी होता है, और वो केमिकल एनर्जी जब हीट एनर्जी में कन्वर्ट होता है और हीट एनर्जी मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट होती है तो वो किन किन पार्ट से होकर के गुजरी होती है, हम पहले उन पार्ट के बारे में आज बात करने वाले हैं। ठीक है, तो ये Lecture दो पार्ट में होने वाला है। फर्स्ट Lecture में कुछ कंपोनेंट के बारे में हम डिस्कस करेंगे कि वो कंपोनेंट जो है वो उनका काम क्या है और वो किस मटेरियल से बने हुए हैं, इन सब बेसिक चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो हम शुरू करते हैं इस Lecture को, जिसमें ये जो Lecture है हम वन बाय वन एक एक पार्ट को डिस्कस करने वाले हैं। फर्स्ट पार्ट से हम शुरू करते हैं। अगर एग्जाम्पल लेकर के देखें कि आपके पास में एक बाइक है, आप बाइक को चलाना चाहते हो तो बाइक को चलाने के लिए सबसे पहले आपको क्या चाहिए, पेट्रोल चाहिए। ठीक है, पेट्रोल चाहिए, और हम पेट्रोल की बात कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं स्पार्क इग्निशन इंजन की बात कर रहे हैं, मतलब एसआई इंजन के बारे में बात कर रहे हैं। तो आपके पास पेट्रोल होता है, आप उस पेट्रोल को लेते हो, फ्यूल टैंक के अंदर फिल करते हो। उस टैंक से क्या होता है, वो जो पेट्रोल होता है वो कार्बोरेटर के पास जाता है और कार्बोरेटर जो होता है वो एयर के साथ में फ्यूल का मिक्सचर बनाता है, जिसको एयर फ्यूल मिक्सचर आप कह देते हो। उस एयर फ्यूल मिक्सचर को वो Cylinder के अंदर भेजता है और उस Cylinder के अंदर क्या होता है, जब कंप्रेशन होता है, जो आपने चार्ज भेजा उस कंप्रेशन के बाद स्पार्किंग होती है, तो वहाँ पे एक हाई हीट डेवलप होता है। तो हाई हीट डेवलप होना मतलब हाई टेम्परेचर और प्रेशर डेवलप होता है, और उस टेम्परेचर प्रेशर की वजह से आपको एक मूवमेंट मिलता है Piston में, और वहाँ से आपको Connecting rod में, और Connecting rod से आपको Crank में मिलता है, और फाइनली आपको मैकेनिकल एनर्जी मिलती है। ठीक है, ये बेसिक डेफिनेशन होता है किसी भी इंजन का। तो अब हम समझने वाले हैं कि जो मैंने बताया केमिकल एनर्जी को आपने हीट एनर्जी में कन्वर्ट किया, और हीट एनर्जी को जब आप मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हो तो वो किन किन स्टेप को फॉलो करते हुए जाता है, तो वहीं से हम एक एक कंपोनेंट को डिस्कस कर लेंगे। ठीक, शुरुआत में आपके पास में क्या था, पेट्रोल था। पेट्रोल को आपने टैंक में फिल किया। जब पेट्रोल को टैंक में फिल किया तो वहां से आपको उस पेट्रोल को एयर फ्यूल का मिक्सचर बना करके आपको भेजना है किसके, Cylinder के अंदर। वहीं पे तो आग लगेगी। तो शुरुआत कहाँ से होगा, आपके पास में पेट्रोल है, ठीक है, मतलब ये आपके पास में पेट्रोल है, फ्यूल है।
ये आपके पास में एयर है, तो ये एयर फ्यूल का मिक्सचर कार्बोरेटर की हेल्प से बनता है और उसको अपन कहाँ भेजते हैं, Cylinder के अंदर। तो अब ये देखते हैं कि वो जो है आपका एयर फ्यूल का मिक्सचर वो जाएगा कहाँ से, तो जिस रास्ते से होकर के वो गुजरता है, जिस रास्ते से होकर के वो गुजरता है उसको अपन क्या कह देते हैं, इनलेट मैनिफोल्ड, ठीक है, इनलेट मैनिफोल्ड, ओके। अब ऐसा तो नहीं हो सकता है कि एयर फ्यूल मिक्सचर लिया अचानक से आपने भेज दिया ये पहुंच गया, ऐसा नहीं होता है। रास्ते में एक आपको एक रिस्ट्रेंट मिलेगा जो कि एक वॉल्व होता है, इनलेट वॉल्व, वो क्या करता है, वो क्लोज होता है। जब यहाँ से एयर फ्यूल मिक्सचर आता है तो ये ओपन होता है, जब ये ओपन होगा तो यहाँ से एयर फ्यूल मिक्सचर आपके Cylinder के अंदर आता है। तो मतलब वो वॉल्व जहाँ से एयर फ्यूल मिक्सचर की एंट्री होती है उसको अपन कह देते हैं इनलेट वॉल्व, ठीक है। तो ये चार पॉइंट आपको क्लियर हो गया। पहला एयर फ्यूल का मिक्सचर बना और वो आया जिस रास्ते से उसको इनलेट मैनिफोल्ड कह देते हैं, और जिस वॉल्व के ओपन या क्लोज होने की वजह से इसकी जो एंट्री और रिस्ट्रिक्शंस होता है उसको अपन इनलेट वॉल्व कह देते हैं, ठीक। अब ये जो चार्ज है वो आपका आ गया Cylinder के अंदर, Cylinder के अंदर चार्ज आ गया। ये पर्टिकुलर जो केस बना हुआ है ना, ये आपका Cylinder होता है, ठीक है। ये आउटर बॉडी होती है, जो आपने देखा होगा, जो आपकी बाइक होती है उसमें आपको नीचे की तरफ अगर आप देखोगे तो वर्टिकल सा एक लगा रहता है, ऐसा एक केसिंग की तरह से, उसी को अपन Cylinder कह देते हैं। और उसी के अंदर जो Cylinder है, Cylinder जब यहाँ पे चार्ज आ गया तो ये चार्ज क्या करेगा, इस चार्ज के आने से जो आपका जो Piston है इसमें मूवमेंट देखने को मिलती है। तो ये जो स्लाइड करने वाला पार्ट होता है, ये जो पार्ट होता है ये आपका स्लाइड करता है, इसको अपन क्या कहते हैं, Piston, ठीक है। ये Cylinder है, ये Cylinder है और Cylinder के अंदर ये जो पार्ट स्लाइड करता है उसको अपन Piston कहते हैं, ठीक। इतना क्लियर हो रहा होगा। अब ये Piston आपका जिससे जुड़ा होता है, आई I mean mean, ये एक पिन होता है, उस पिन के हेल्प से एक पार्ट से जुड़ा रहता है जिसको अपन Connecting rod कहते हैं। ये जो रॉड होती है ये Connecting rod होती है, और जो पिन, जिस पिन से ये जुड़ा रहता है उसको Gudgeon pin कहते हैं या फिर Piston pin कहते हैं, ठीक। आपने Piston को देखा, Connecting rod को देखा। अब Connecting rod जो होता है जिस पिन के हेल्प से Crank के साथ जुड़ा रहता है उसको Crank pin कहते हैं, और ये जो बॉडी होती है इसको अपन Crank कह देते हैं, ठीक है। और जो Crank होता है वो Crank शाफ्ट के साथ माउंट होता है, ऑलराइट, Crank शाफ्ट के साथ, जिसको अपन इंजन का मेन शाफ्ट कह देते हैं। मतलब आपने पेट्रोल को लिया, इनलेट मैनिफोल्ड से होते हुए अंदर एंट्री हुई, जिस वॉल्व ने उसको एंट्री कराया उसको इनलेट वॉल्व कहा, जिस पर्टिकुलर चैम्बर के अंदर आता है ये जो आपका पर्टिकुलर केसिंग है उसको अपन ने Cylinder कह दिया। उसमें एक पार्ट होता है जो रेसिप्रोकेट करता रहता है उसको अपन क्या कह देते हैं, Piston. और Piston जिस एक रॉड से जुड़ा रहता है, जो अपने ट्रांसलेशन को रोटेशन में कन्वर्ट कराने के लिए जिस रॉड से जुड़ा रहता है उसको अपन Connecting rod कह देते हैं। और Connecting rod और Piston के बीच में जो पिन लगी रहती है जिसके साथ में जुड़े होते हैं उसको Gudgeon pin कह देते हैं या Piston pin कह देते हैं। अब Connecting rod जिस दूसरे रॉड से जुड़ा रहता है जो कि Crank शाफ्ट पे माउंटेड होता है उसको Crank कह देते हैं।
ठीक है, उसको Crank कह देते हैं। और जिस पिन के हेल्प से जुड़ा रहता है उसको Crank पिन कह देते हैं। ऑलराइट, और ये जो Crank शाफ्ट होता है ये मेन इंजन का शाफ्ट होता है जहां पे आपको ब्रेक पावर देखने को मिलता है। ऑलराइट, ये इतने पार्ट हो गए। अब गाड़ी में रोटेशन आ जाती है। अब देखो जो आपका साइलेंसर लगा रहता है, साइलेंसर लगा रहता है जिसके रास्ते से धुआं निकलता है बाहर की तरफ, जिसके रास्ते से एग्जॉस्ट गैसेस बाहर निकलती हैं, उसको एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड कह देते हैं, उसको एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड कह देते हैं। वो वॉल्व जो इसको रिस्ट्रिक्ट या अलाउ कर देता है उसको अपन एग्जॉस्ट वॉल्व कह देते हैं, ठीक है। और जब आपके पास में यहाँ पे चार्ज आया था तो उसको बर्न कराने के लिए जो इग्नाइट इग्नाइट इग्निशन का काम करता है वो आपका स्पार्क प्लग होता है, जो एक हाई टेम्परेचर डेवलप कर देता है, ठीक है। नियरली 1600 डिग्री टेम्परेचर ये डेवलप कर देता है स्पार्क प्लग। तो आपको ये बेसिक चीज़ें आपको समझ में आ रहा होगा कि किन किन पार्ट से होकर के ये आपका जो इंजन बना हुआ है। तो हम अब वन बाय वन एक एक कंपोनेंट को उठाएंगे और उनके बारे में डिस्कस करेंगे कि जो ये कंपोनेंट है उनका काम क्या है, किस मटेरियल से बने हुए हैं और इनका एप्लीकेशन क्या है। ऑलराइट, सो हम पहले देखते हैं, शुरुआत हमने देखा था आपके पास में जो एयर फ्यूल मिक्सचर आ गया वो आया किसके अंदर, Cylinder के अंदर आया, ठीक है। तो पहले हम डिस्कस करते हैं कि जो Cylinder होता है वो किस मटेरियल से बना होना चाहिए, उसका फंक्शन क्या होता है। तो सबसे पहले जो Cylinder का फंक्शन क्या होता है, आपने देखा जब एयर फ्यूल का मिक्सचर Cylinder के अंदर, ये आपका Cylinder है, Cylinder के अंदर जब एयर फ्यूल का मिक्सचर आ गया और आपको पता है जब वहां पे आग लगेगी तो हाई टेम्परेचर और प्रेशर डेवलप होगा, और जब हाई टेम्परेचर और प्रेशर डेवलप होता है तो उसको रोकने के लिए आपको ऐसी बॉडी चाहिए जो उसको रोक पाए। मतलब आपको कह रहे हैं कि जो फंक्शन होगा Cylinder का टू विदस्टैंड 50 बार प्रेशर, कम से कम 50 बार का प्रेशर उसको झेलने की क्षमता होनी चाहिए, ठीक है। तो ये तो प्रेशर की बात हो गई, लेकिन जब यहाँ पे आग लगी है तो टेम्परेचर भी डेवलप होगा, तो मतलब 2000 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर जो होगा उसको भी वो सस्टेन कर पाए, ये काम होता है, ठीक है। और ये बिना फेल हुए ये फंक्शन को परफॉर्म कर पाए, ये सबसे बड़ा फंक्शन होता है आपका Cylinder का। तो वो कौन सी मटेरियल है, वो कौन सी मटेरियल है जो ये प्रॉपर्टी प्रोवाइड कर दे कि जिसकी जो रेजिलियंस होती है वो सबसे अच्छी हो और क्या करे, हाई टेम्परेचर और प्रेशर को बेयर कर पाए। तो सबसे पहले जब साइंटिस्ट ने इसके बारे में डिस्कशन करना शुरू किया कि वो कौन सा मटेरियल है जिसकी जो आप कह सकते हैं हाई टेम्परेचर और प्रेशर को झेलने की कैपेसिटी है, तो लोग सबसे पहले कास्ट आयरन के पास गए। कास्ट आयरन के पास गए तो कास्ट आयरन आपको ये समझ में आ रहा होगा कि जो कास्ट आयरन की डेंसिटी होती है वो ज़्यादा होती है, मतलब जो इनर्शिया I mean इसकी हैवीनेस भी ज़्यादा होगा, डेंसिटी ज़्यादा है तो ये ज़्यादा हैवी होगा, जब उसकी डेंसिटी ज़्यादा है तो ज़्यादा हैवी होगा, तो एक अनवांटेड इनर्शिया जुड़ जाती है। स्ट्रेंथ तो अच्छा होगा नो डाउट, लेकिन एक अनवांटेड इनर्शिया जुड़ जाती है इंजन को, उसको भी तो ढोना पड़ेगा, तो उसको ढोने के लिए भी तो एनर्जी कंज्यूम होगी। मतलब सबसे पहले लोगों को समझ में आया कास्ट आयरन ले लो, तो वहां से इकोनॉमी जो होगी वो घट जाएगी, लेकिन स्ट्रेंथ जो होता है वो बढ़ जाता है, ठीक है।
तब उनको समझ में आया कि कास्ट आयरन से काम नहीं चलेगा, हम आगे मूव करते हैं। तो कास्ट आयरन से लोग डायरेक्टली जंप करके चले गए एल्यूमिनियम के ऊपर, एल्यूमिनियम एलॉय के ऊपर। अब आपको पता है कि जो एल्यूमिनियम एलॉय होती है उसकी डेंसिटी बहुत कम होती है as compare to cast iron. तो लोगों को यहाँ पे दिखा कि जो इनर्शिया थी या you can say जो वेट था वो बहुत कम हो गया। वेट जब कम हो गया तो इकोनॉमी बढ़ जाएगी क्योंकि अनवांटेड इनर्शिया घट गई। तो ये सबसे पहले हुंडई ने डेवलप किया था, तो उसने एल्यूमिनियम एलॉय को ले लिया। अब एल्यूमिनियम एलॉय जब लिया आपने, उसकी डेंसिटी कम है, उसकी जो रेजिलियंस की जो प्रॉपर्टी है वो कम है, तो मतलब उसका स्ट्रेंथ भी घट जाएगा। तो लोगों को समझ में आया स्ट्रेंथ घट गया लेकिन इकोनॉमी बढ़ गई। तो यहाँ पे क्या हो रहा था, यहाँ पे कास्ट आयरन के केस में स्ट्रेंथ ज़्यादा हो रहा था लेकिन इकोनॉमी कम हो रही थी। तो लोगों को समझ में आया कि ना तो एल्यूमिनियम से पूरी तरीके से काम चलेगा ना कास्ट आयरन से चलेगा। तो बीच का रास्ता उन्होंने निकाला जिसमें स्टील एलॉय आया, ठीक है। तो इन्होंने स्टील एलॉय को जो देखा, इसकी डेंसिटी कास्ट आयरन से तो कम है लेकिन जो स्ट्रेंथ है एल्यूमिनियम से ज़्यादा है, मतलब यहाँ पे आपको इकोनॉमी भी मिलेगी और स्ट्रेंथ भी मिलेगा। तो ये समझ में आता है कि जो Cylinder होता है आपका वो इन तीनों मटेरियल से मिलकर के बना होता है, लेकिन सुविधा के अनुसार कहाँ पे किस तरीके की रिक्वायरमेंट है आप उस पर मूव कर जाओगे। अगर हाई स्ट्रेंथ की ज़रूरत है तो कास्ट आयरन, आपको थोड़े स्ट्रेंथ और इकोनॉमी से काम चल जाए तो आप स्टील एलॉय, और बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक होना चाहिए इंजन को और स्ट्रेंथ कम हो तो एल्यूमिनियम एलॉय के ऊपर चले जाओगे, ठीक है। तो ये आपका Cylinder का फंक्शन था। अब दूसरे पार्ट के बारे में बात करें तो Cylinder head, जो Cylinder head होता है, जो Cylinder के ऊपर वाला टॉप मोस्ट वाला पोर्शन जो था उसको Cylinder head कहते हैं। और Cylinder head जो होता था उसके साथ में क्या-क्या माउंटेड होता था, एक तो स्पार्क प्लग होता था, एक स्पार्क प्लग, उसके बाद में आपके पास में अगर वो डीजल इंजन है तो वहाँ पे आपके पास में क्या हो जाता है, फ्यूल इंजेक्टर जुड़ा रहता है, फ्यूल इंजेक्टर जुड़ा रहता है, और आपके पास जो इनलेट वाल्व होता है और एग्जॉस्ट वाल्व होता है उसी के साथ में माउंटेड होता है। तो cylinder head top most portion जो आपका Cylinder का होता है उसको कहते हैं। इसकी जो मटेरियल यार, अगर Cylinder का जो प्रॉपर मटेरियल सेम है कास्ट आयरन स्टील एलॉय, तो ऑब्वियस सी बात है जो Cylinder head होगा वो भी सेम मटेरियल से बना होगा। तो हमने दो चीज़ों को देखा। थर्ड पार्ट की अगर अपन बात करें तो जब आपके पास में जो चार्ज है वो Cylinder के अंदर आ चुका है, अब उस चार्ज को आपने बर्न कराया, ठीक, चार्ज को आपने बर्न कराया, बर्न कराया, हाई टेम्परेचर और प्रेशर डेवलप हुआ, हाई टेम्परेचर और प्रेशर डेवलप हुआ तो वो किस पे इंपार्ट होगा, Cylinder तो कहीं मूव करेगा नहीं, तो इंपार्ट किसके ऊपर होगा, वो Piston के ऊपर होगा। अब आपको ये बात समझ में आ रही होगी, जो Piston होगा वो फ्री टू मूव होगा, Piston जो होगा वो फ्री टू मूव होगा, मतलब मूव होने के लिए ही बना हुआ है। जैसे उस पर हाई टेम्परेचर प्रेशर पड़ेगा वो तुरंत मूव करने लगेगा। तो जब वो मूव करने लगेगा तो उसका स्ट्रेंथ ज़्यादा नहीं होना चाहिए, मतलब उसको उतने ज़्यादा स्ट्रेंथ की ज़रूरत नहीं है जितना आपको Cylinder को ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पे क्या करते हैं, जो Piston होगा वो कम स्ट्रेंथ के मटेरियल से मिलकर बन सकता है, मतलब एल्यूमिनियम एलॉय से मिलकर के बन सकता है, एल्युमिनियम एलॉय से मिलकर बन सकता है। और उसका जो फंक्शन होगा, फंक्शन क्या होगा, जो Cylinder है उसके अंदर आपका लगा हुआ है Piston, Piston मूव कर रहा है मतलब उसमें ट्रांसलेशन देखने को मिलेगा और आपको जो ट्रांसलेशन होगा उसको रोटेशन में कन्वर्ट कराना है। तो ये रोटेशन जो में कन्वर्ट कराने के लिए Connecting rod बीच में लगा रहता है। तो मतलब कह देते हैं कि जो Piston का काम होता है transmitting force to Connecting rod, मतलब आपका Piston है, Piston से फोर्स Connecting rod को जाता है और Connecting rod से Crank को जाता है, ठीक। तो यहाँ पे आपने देखा जो फंक्शन था to transmit force to the Connecting rod, और जो मटेरियल था that was aluminium alloy, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ की यहाँ पे रिक्वायरमेंट नहीं है। और एल्युमिनियम इसलिए भी लेते हैं क्योंकि इसकी जो थर्मल कंडक्टिविटी होती है के, that is thermal conductivity के, वो काफ़ी अच्छी होती है और हमें यहाँ पे आ, उसके जो हीट है उसके लिबरेशन के लिए आपको ऐसे मटेरियल चूज करने पड़ेंगे जिसकी थर्मल कंडक्टिविटी अच्छी हो। तो एल्युमिनियम एलॉय या कॉपर एलॉय आप यूज कर सकते हैं, ठीक। अब Piston था, Piston से जुड़ा हुआ होता है Connecting rod, Connecting rod जुड़ा रहता है। अब जो Connecting rod है उसको आप, उसका काम क्या है, वो जस्ट एक ट्रांसमिटिंग बॉडी होती है। वो ट्रांसमिटिंग बॉडी किसके किसके बीच में काम करती है, Piston के बीच में और Crank के बीच में काम करती है। Piston में एक रेसिप्रोकेशन होता है, Piston में एक रेसिप्रोकेशन होता है और Crank में एक रोटेशन होता है। तो जो Connecting rod होती है ना, वो Connecting rod होता है जो, वो बस एक ट्रांसलेशन को रोटेशन में कन्वर्ट कराने के लिए हेल्प करता है, ठीक है। तो transmitting force from piston to crank shaft, crank shaft नहीं बट Crank, क्योंकि Crank जो होता है Crank शाफ्ट के साथ में ही माउंटेड होता है, जहां पे आपको टॉर्क मिलता है, टॉर्क की वजह से आपको एक रोटेशन देखने को मिलती है। और जो मेन शाफ्ट होता है या you can say crank shaft होता है, वहीं पे ब्रेक पावर डेवलप होता है, ठीक। अब देखो ये बना किससे होगा, ये जो बना होता है ना स्पेशल स्टील एलॉय या एल्यूमिनियम एलॉय से बना होता है। स्पेशल स्टील एलॉय या एल्यूमिनियम एलॉय की बात अगर किया जाए तो ये जो मटेरियल होते हैं नॉर्मली फोर्जिंग ऑपरेशन से बने होते हैं। फोर्जिंग में भी स्पेशली ड्रॉप फोर्जिंग का यूज किया जाता है। ये आपकी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि जो आपका Connecting rod या Crank होता है किस मटेरियल से बना होता है, तो आपका स्पेशल स्टील एलॉय से होता है या एल्यूमिनियम एलॉय से होता है, लेकिन जो उसमें ऑपरेशन किया जाता है फोर्जिंग ऑपरेशन होता है, और फोर्जिंग ऑपरेशन में स्पेशली ड्रॉप फोर्जिंग किया जाता है, ठीक है। तो ये आपका Connecting rod हो गया। यहाँ पे अगर आप एग्जाम्पल के तौर पे देखो तो ये आपका Piston था और Piston के साथ में आपका ये जो बॉडी जुड़ी हुई होती है इसको अपन Connecting rod कह देते हैं, ठीक। तो हमने इन तक यहाँ तक Connecting rod देख लिया। अब हम ये देख लेते हैं कि जो Connecting rod है और जो आपका Piston है वो किस पिन से जुड़ा रहता है। जिस पिन से वो जुड़े होते हैं ना, Piston और जो आपका Connecting rod है जिस पिन के साथ में जुड़े रहते हैं उसको अपन Gudgeon pin कह देते हैं या Piston pin कह देते हैं। अब आपको समझ में आ रहा होगा कि जो Piston है उसमें ट्रांसलेशन देखने को मिलेगा, ठीक, मतलब एक पिन लगा होता है और उसी के साथ में आपका Connecting rod जुड़ा रहता है। तो जब उसमें बार बार ट्रांसलेशन हो रहा है और उसी के साथ Connecting rod जुड़ा रहता है तो आपको एक बात समझ में आ रही होगी, जो Piston होगा उस पर बहुत तरीके के फोर्सेस लग रहे होंगे, हर डायरेक्शन से फोर्स लग रहे हैं, एक बार खींचेगा, एक बार उसको प्रेस करेगा, मतलब उसमें आपको समझ में आ रहा है जो ये पिन होगी उसमें टेंशन भी होगा, कंप्रेशन भी होगा और शेयर भी होगा। और जब कोई फोर्स या you can say जब कोई स्ट्रेस रिवर्सिबल कंडीशन में लगी रहती है, मतलब बार बार पॉजिटिव निगेटिव पॉजिटिव निगेटिव होती रहती है, तो उसको अपन क्या कह देते हैं, उस कंडीशन को फटीग लोडिंग कंडीशन कह देते हैं। ऑलराइट, तो जो पिन लगा हुआ है वो पिन किस कंडीशन में है, अंडर फटीग लोडिंग कंडीशन। और आपको पता है जब फटीग लोडिंग कंडीशन में कोई बॉडी होती है तो उस पर जो स्ट्रेस कंसंट्रेशन फैक्टर या फिर क्रैक प्रोपोगेशन रेट होता है वो इनफाइनाइट होता है। मतलब अगर इस मटेरियल, इस पर्टिकुलर पिन में अगर छोटा सा भी कहीं क्रैक देखने को आपको मिल गया तो उसका फेल होना निश्चित है। वो अभी नहीं तो कुछ टाइम बाद, बट वो फेल जरूर होगा। मतलब जहां फटीग लोडिंग कंडीशन है वहां पे क्रैक प्रोपोगेशन रेट जो होता है वो इनफाइनाइट होता है। ऑलराइट, तो हमें इसको बनाने के लिए, आई I mean इस, अ, रॉड को बनाने के लिए कुछ ऐसे मटेरियल की ज़रूरत पड़ेगी जिसकी स्ट्रेंथ बहुत अच्छी हो, मतलब उसको फटीग लोडिंग जो कंडीशन हो उसमें वो फेल ना हो पाए। मतलब अगर ज़्यादा फटीग लगे तो ऐसा ना हो कि ज़्यादा अगर स्ट्रेस जो होते हैं वो वेरिएशन आए तो फेल हो जाए। तो इसीलिए कहते हैं it is subjected under, uh, fatigue loading condition, hence it should be made up of ductile material. ठीक है, क्योंकि जो डक्टाइल मटेरियल होती है उसकी जो प्रॉपर्टी होती है ज़्यादा अच्छी होती है as compare to the brittle material in the case of fatigue loading condition. तो आपको पता चल रहा है कि जो डक्टाइल मटेरियल से बना होना चाहिए, अब ये डक्टाइल मटेरियल से बना हुआ है, लेकिन इसमें कौन सा ऑपरेशन होगा, that is forging operation. ठीक है, फोर्जिंग ऑपरेशन या फिर फोर्जिंग में भी कौन सा ड्रॉप फोर्जिंग। ये क्वेश्चन कई बार आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, यूपीएससी के एग्जाम में, ईएस वगैरह में देखने को मिला है कि जो फोर्जिंग ऑपरेशन से ड्रॉप फोर्जिंग ऑपरेशन से ये बना होता है। जब ड्रॉप फोर्जिंग ऑपरेशन से आपने बना दिया तो इंटरनल डिफेक्ट जो होगा उस बॉडी के अंदर इंटरनल डिफेक्ट होगा वो टेंड्स टू जीरो हो जाएगा। मतलब इंटरनल डिफेक्ट कम, इंटरनल डिफेक्ट कम, लेकिन आपने जब फोर्जिंग कराया है तो उसका जो सरफेस होता है वो रफ हो जाता है, फिर उस पर अपन मशीनिंग कर देते हैं। जब मशीनिंग कर देते हैं तो एक फिनिशिंग सी आ जाती है, तो एक्सटर्नल डिफेक्ट जो होता है, मतलब एक्सटर्नल पे जो किसी तरीके की नोच वगैरह की फॉर्मेशन हो रहा होगा वो पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा। तो एक्सटर्नल डिफेक्ट ये भी जीरो, ठीक है, इंटरनल डिफेक्ट फोर्जिंग की वजह से जीरो और एक्सटर्नल डिफेक्ट मशीनिंग की वजह से जीरो हो गया। मतलब आपको समझ में आ रहा होगा कि इसके अंदर जो आने वाले डिफेक्ट थे वो ख़त्म हो गए। तो अब ये जो आपने रॉड को बनाया है ड्रॉप फोर्जिंग से, इसकी स्ट्रेंथ ऑब्वियस सी बात है बढ़ जाएगी। जब इसकी स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी तो ये जो पिन होगा वो हाई स्ट्रेंथ का होगा, तो हाई लोड कैरिंग कैपेसिटी इसकी हो जाएगी, तो इसको वेयर कर जाएगा। मतलब जो बना होना चाहिए डक्टाइल मटेरियल से बना होना चाहिए, फोर्जिंग जो है ऑपरेशन से बना होना चाहिए, होना चाहिए जिसमें ड्रॉप फोर्जिंग स्पेशली, और मशीनिंग होगा तो एक्सटर्नल डिफेक्ट खत्म हो जाएगा। तो यहाँ पे एक नोट है कि जो Connecting rod और Crank rod होता है That should also be made up of forge steel, specially drop forging. ठीक है, तो हमने इन चार पांच चीज़ों के बारे में देखा। अगर इस पर्टिकुलर Lecture को अगर फिर से हम समराइज कर दें तो ये हमने देखा कि जब आपने पेट्रोल को एंट्री कराया तो इनलेट मैनिफोल्ड से एंट्री कराया, वहाँ से आपको इनलेट मैनिफोल्ड मिलता है, और जिस, अ, वॉल्व के थ्रू एंट्री होती है उसको इनलेट वॉल्व कहते हैं। पर्टिकुलर चैम्बर के अंदर आता है उसको अपन Cylinder कहते हैं। उसमें एक स्लाइड करने वाला पार्ट होता है जिसको आप, अ, स्लाइडर या यू कैन से Piston कह देते हो। Piston के साथ में एक रॉड जुड़ा रहता है जिसको Connecting rod कह देते हो, और उस Connecting rod से एक अलग जो Crank शाफ्ट के साथ में जो रॉड जुड़ी होती है उसको Crank कह देते हो। ऑलराइट, तो और जो Connecting rod और Piston को जोड़ने वाली पिन होती है उसको Gudgeon pin कह देते हो। हमने आज इतने पार्ट को डिस्कस किया है। आने वाले Lecture में और जो बाकी पार्ट बच रहे हैं जैसे आपके Piston रिंग हो गया, आपका स्पार्क प्लग हो गया, इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से देखेंगे। So thanks for watching this lecture. अगर आपको ये Lecture अच्छे लग रहे हैं तो आप इसको लाइक कर सकते हो, शेयर एंड सब्सक्राइब कर सकते हो, और आप इसी तरीके से जुड़े रहो। आगे आने वाले दिनों में काफ़ी अच्छे अच्छे लेक्चर्स आपको देखने को मिलेंगे जो आपको किसी भी एग्ज़ाम से like GATE, E S, P S Use या फिर किसी स्टेट लेवल एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे, या फिर अगर आप किसी कैंपस प्लेसमेंट में बैठते हो तो आपको वहाँ पे भी बहुत हेल्प मिलने वाला है। Alright, so thanks for watching this lecture.